हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। मैं महेश सर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग एसएससी जीडी पेपर 2023 के उन संभावित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे जिन टॉपिक्स के अंतर्गत आपके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें ताकि आप अपने एग्जाम में एक अच्छा परफॉर्मेंस कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन महत्वपूर्ण संभावित प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है, very very important question. Question है दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है, यानी कि विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो को। क्वेश्चन है दोस्तों, प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत शामिल होते हैं। हमें बताना है दोस्तों, हम लोग जानते हैं कि अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्र हैं, जिसमें प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र। प्राथमिक क्षेत्र में आते हैं दोस्तों कृषि, वानिकी, मत्स्यिकी, खनन और उत्खनन। द्वितीयक में आते हैं दोस्तों निर्माण व विनिर्माण। तृतीय क्षेत्र में दोस्तों सेवाएं आती हैं, जिसमें आप पूरा कारपोरेट सेक्टर, बैंकिंग, रेलवे ये सब ले सकते हैं। तो हमारा आंसर क्या होगा दोस्तों, प्राथमिक क्षेत्र क्षेत्र के अंतर्गत शामिल नहीं है, तो इसका सही आंसर होगा संचार, यानी कि विकल्प नंबर डी। बाकी कृषि, खनन, वानिकी, मत्स्यिकी ये सब दोस्तों प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, ध्यान रखिएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में सबसे पहले मानव विकास रिपोर्ट कर जारी करने वाला राज्य है। भारत में सबसे पहले मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला राज्य है तो वह दोस्तों मध्य प्रदेश, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। फोर नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, बच्चों में बीसीजी का टीका किस रोग के प्रतिरक्षण हेतु लगाया जाता है, ये पूछा जा रहा है फोर नंबर क्वेश्चन में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों, बच्चों में बीसीजी का टीका टीबी की चिकित्सा के प्रतिरक्षण दोस्तों, यानी कि टीबी की चिकित्सा के लिए लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे फाइव नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है दोस्तों, खाद्य श्रृंखला के संदर्भ में सही कथन का विचार करें। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, थोड़ा कॉमन सेंस का है, यहाँ से कई सारे क्वेश्चन बनते हैं। एक फैक्ट आप दो, दोस्तों महत्वपूर्ण है, आप लोग इसे समझने का कोशिश कीजिएगा ताकि इससे संबंधित जो भी क्वेश्चन आते हैं वो हमारे क्लियर हो सकें। ए नंबर है दोस्तों, हरे पौधे खाद्य श्रृंखला में उत्पादक स्तर पर हैं, वह सूर्य की ऊर्जा का उपयोग करके अपना भोजन संश्लेषित करते हैं। तो दोस्तों बी ए नंबर स्टेटमेंट यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा। हम लोग जानते हैं कि प्राथमिक उत्पादक वह होते हैं दोस्तों जो कि अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, यानी कि यहाँ स्वपोषी होते हैं प्रकाश संश्लेषण क्रिया के माध्यम से, जो कि हरे पेड़ पौधे होते हैं, तो ये सही होगा। उसके बाद आते हैं दोस्तों प्राथमिक उपभोक्ता, जो कि सारा शाकाहारी होते हैं, जिसमें हिरण आता है, गाय होता है। ये प्राथमिक यानी कि उत्पादक के दोस्तों ऊपर अपने जीवन का निर्वाह के लिए निर्भर रहते हैं, यानी हरे पेड़ पौधों की पत्तियों को खाकर अपने जीवन का निर्वाह करते हैं। तो शाकाहारी जैसे हिरण हो गया, गाय हो गया, ये सब प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत आते हैं। तो विकल्प नंबर बी भी हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों मांसाहारी वो होते हैं जो नहीं शाकाहारी पर निर्भर होते हैं, ये द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता होते हैं, तो सी भी हमारा सही हो जाएगा। डी नंबर है उपयुक्त सभी कथन सत्य हैं, तो डी हमारा यहाँ पे सही आंसर बनेगा क्योंकि उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं।
नेक्स्ट देखेंगे सिक्स नंबर क्वेश्चन, निम्न में दूषित जल द्वारा फैलने वाले रोग हैं। हमें बताना दोस्तों कि दूषित जल के सेवन से कौन कौन से रोग फैलते हैं। बार बार सारे क्वेश्चंस के इर्द सारे क्वेश्चन पूछे भी जा रहे हैं दोस्तों, इसलिए टॉपिक आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दूषित जल के सेवन से फैलने वा, फैलने वाले रोग हैं दोस्तों, हैजा भी दूषित जल के सेवन से ही फैलता है, टाइफाइड भी फैलता है, हेपेटाइटिस भी फैलता है। जबकि मलेरिया दोस्तों ये लोग आप लोग जानते हैं दोस्तों कि मादा एनोफिलीज नामक मक्खी के काटने से होता है। तो यहाँ पे चार नंबर हमारा गलत हो जाएगा, एक दो तीन ये तीनों सही होंगे। अब हम लोग विकल्प में देखेंगे तो विकल्प में एक दो और तीन ये नंबर विकल्प हमारा सही है, यानी एक दो व तीन ये तीनों कथन सही है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन को। इस तरह के क्वेश्चन से दोस्तों कई सारे क्वेश्चन हमारे एक साथ क्लियर हो जाते हैं। सात नंबर क्वेश्चन है, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? तो नाइट्रोजन पाई जाती है। पृथ्वी में तत्व सबसे ज्यादा तो ऑक्सीजन। ये सब चीजें ध्यान रखिए दोस्तों। वायुमंडल में कौन है? नाइट्रोजन। पृथ्वी में सबसे ज्यादा तत्व तो ऑक्सीजन। वहीं पर दोस्तों सूर्य में हाइड्रोजन व हीलियम, ये चीजें आप ध्यान रखिए, ऐसा भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में सबसे ज्यादा गैस कौन सी पाई जाती है? नाइट्रोजन। उसके बाद दूसरी पूछा जाए तो ऑक्सीजन, नाइट्रोजन ऑक्सीजन, फिर आर्गन आएगा, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड आएगा, फिर neon helium krypton xenon ozone, ये सारे आएंगे। एट नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, वायु दाब को किस यंत्र से मापा जाता है, ये पूछा जा रहा है एट नंबर क्वेश्चन में। तो इसका आंसर बैरोमीटर होगा, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे नाइन नंबर क्वेश्चन, भारत में मनसबदारी प्रथा की शुरुआत क्यों की गई थी? तो अधिकारियों के वेतन के लिए, यानी कि विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। भारत में मनसबदारी प्रथा जो कि अकबर के द्वारा शुरू की गई अधिकारियों के वेतन के लिए। थोड़ा सा इसके बारे में और बात करेंगे दोस्तों ताकि ये क्वेश्चन हमारा पूरी तरह से क्लियर हो सके। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, महत्वपूर्ण नोट है हमारा। दोस्तों भारत में मनसबदारी पर पद या प्रथा की शुरुआत अधिकारियों के वेतन के लिए सर्वप्रथम अकबर द्वारा की गई थी। इसमें सैनिक और गैर सैनिक दोनों अधिकारी शामिल थे। ध्यान रखिएगा, सैनिक और गैर सैनिक दोनों शामिल थे। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर दस है हमारा दोस्तों, वर्तमान में भारतीय नागरिकों को कितने मूल अधिकार प्राप्त हैं? वर्तमान में भारतीय नागरिकों को कितने मूल अधिकार प्राप्त हैं? तो छह। प्रारंभ में प्रारंभ में दोस्तों कितने थे? सात थे, लेकिन संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटा दिया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। तो अब दोस्तों कितने हैं? छह। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। अलेवन नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, भारत का राष्ट्रीय आदर्श आदर्श राष्ट्रीय वाक्य जो कि सत्यमेव जयते है कहाँ से लिया गया है? तो मुंडकोपनिषद से लिया गया है, यानी कि विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है, यानी कि विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। थर्टीन नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की थी? ये पूछा जा रहा है थर्टीन नंबर क्वेश्चन में। इसका सही आंसर होगा दोस्तों विकल्प नंबर सी उदयन। पाटलिपुत्र नगर की स्थापना उदयन ने की थी। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना कब की गई थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों 1956 में। भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना 1956 में की गई थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है दोस्तों, विजयनगर राज्य किस नदी के किनारे स्थित था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों तुंगभद्रा नदी। कौन सी नदी? तुंगभद्रा। विजयनगर राज्य तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित था। थोड़ा सा इसके बारे में और बात करेंगे दोस्तों, इसके जो भी क्वेश्चन बनते हैं वो सारे हमारे क्लियर हो जाएंगे, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। कृष्णा नदी की सहायक तुंगभद्रा नदी के तट पर हरिहर प्रथम एवं बुक्का राय प्रथम नामक दो भाइयों ने 1336 ईस्वी में विजयनगर राज की स्थापना की थी। तो किसने की थी? हरिहर प्रथम व बुक्का राय प्रथम नामक दो भाइयों ने दोस्तों विजयनगर राज्य की स्थापना की थी 1336 ईस्वी में। उसके बाद विजयनगर राज्य, विजयनगर का वर्तमान नाम हम्पी है। विजयनगर का वर्तमान नाम हम्पी है। इस साम्राज्य पर चार राजवंशों ने शासन किया, जिनका क्रम दोस्तों ये लगा हुआ है आपके सामने, बार बार पूछा गया है। सबसे पहले संगम वंश, फिर सालू वंश, फिर तुलु वंश और राष्ट्र में आता है दोस्तों अरावीडु वंश। इन वंशों ने लगभग दोस्तों यहाँ पे 300 वर्षों तक शासन किया था। तो थे दोस्तों आज के हमारे टॉप एमसीक्यू जिसको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं और आपकी प्रिपरेशन कैसी है अपनी एग्जाम देने के लिए। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें व चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दी जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले वीडियोस के साथ। Thanks for watching.